जैसे ही कोई चुनाव बीतता है, चुनाव का परिणाम आता है, तो विपक्षी पार्टियां और मीडिया बस एक ही चर्चा करती है कि बीजेपी आखिर जीत कैसे जाती है। लेकिन इसके पीछे भाजपा जो मेहनत करती है चुनाव के कई महीने पहले से, साल साल भर, दो दो साल पहले से एकदम भाजपा जो चुनावी मोड में आ जाती है, चुनाव को लेकर स्पेशल कैंपेन करती है, इस पर कोई ज़्यादा बात नहीं करना चाहता, क्योंकि यही वो चीज़ है जिसको विपक्षी पार्टियां आज तक डिकोड नहीं कर पाती है, या ऐसे कहे तो विपक्षी पार्टियां ऐसा करने में एकदम असफल हो जाती हैं। फिर से भाजपा ने अपना वो काम स्टार्ट कर दिया है। भाजपा 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए बिहार में एकदम एक्टिव हो गई है और इसकी शुरुआत भाजपा बिहार के प्रदेश अध्यक्ष से हुआ है। वो अलग अलग लोकसभा क्षेत्रों में घूम रहे हैं। भाजपा ने इसे सीधे चुनाव प्रचार नहीं बताया है, बल्कि इसको अपने नौ साल के कामों का हिसाब किताब देने के लिए जनता के बीच जाकर उनको धन्यवाद देने का काम भाजपा की तरफ से बताया जा रहा है। भाजपा ने इसको महाजनसंपर्क अभियान का नाम दिया है, जिसमें वो बेमिसाल नौ साल के लिए जनता को धन्यवाद दे रहे हैं। लेकिन असल में तो यह 2024 और 25 के लिए चुनाव की तैयारी ही है। इसी क्रम में पिछले दिनों Samrat Choudhary पश्चिमी चंपारण में थे। पश्चिमी चंपारण लोकसभा क्षेत्र जो भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष का संसदीय क्षेत्र है, संजय जायसवाल यहाँ से सांसद हैं और ये ऐसा सीट माना जाता है जो बीजेपी के लिए एकदम आसान सीट है। यहाँ से बीजेपी का दबदबा रहता है। फिर भी भाजपा अपने महाजनसंपर्क रैली की जब शुरुआत करती है तो सबसे शुरू में ही वो इस संसदीय क्षेत्र में पहुंच जाते हैं। अब पश्चिमी चंपारण लोकसभा क्षेत्र का गणित क्या कहता है, कैसे बीजेपी यहाँ पर इतनी मजबूत है, यहाँ का राजनीतिक समीकरण क्या है, इन सब चीज़ों के ऊपर विस्तार से हम वीडियो में आगे चर्चा करेंगे। पर उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। बिहार का पश्चिमी चंपारण लोकसभा सीट, जिसे बीजेपी के काफ़ी मजबूत सीटों में से एक माना जाता है और इसका सबसे स्पष्ट और सटीक उदाहरण है इस लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले छह विधानसभा सीट के रिजल्ट को देखकर आप जान सकते हैं। इस लोकसभा के अंदर छह विधानसभा क्षेत्र हैं, जिसमें से चार बीजेपी ने जीते हैं और दो पर आरजेडी ने जीत हासिल की है, जिसमें से एक सुगौली विधानसभा क्षेत्र, यहाँ पर आरजेडी काफ़ी कम मार्जिन से लगभग तीन से चार हज़ार वोट से जीती थी और वो भी बीजेपी कैंडिडेट की अपनी गलती के कारण। यहाँ से एनडीए कैंडिडेट रामचंद्र सहनी, जो तीन बार से बीजेपी के टिकट से विधायक रह चुके थे, एक बार मंत्री रह चुके थे, उनके जो अपने लोग थे उन्हीं के बीच आपसी मतभेद हो गया और इन चुनाव के वक्त पर कुछ जाति के क्षेत्रीय नेता रामचंद्र सहनी के एकदम खिलाफ हो गए और इसी का नतीजा हुआ कि उनको हार भुगतना पड़ा, वरना बीजेपी यहाँ छः में से पाँच सीट इस लोकसभा क्षेत्र से जीत जाती। इसके अलावा दूसरा उदाहरण आपको देते हैं, जब 2019 में लोकसभा चुनाव हुआ तो यहाँ छः के छः विधानसभा क्षेत्रों में हर जगह से बीजेपी ने लीड हासिल किया था। कोई भी ऐसा विधानसभा क्षेत्र नहीं रहा जहाँ पे बीजेपी पीछे रही हो और इसी से आप समझ सकते हैं कि बीजेपी पश्चिमी चंपारण में किस कदर मजबूत है। बावजूद इसके बीजेपी ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं आती है, इस सीट को नज़रअंदाज नहीं करती है और यहाँ से तो हम लोग जीत जाएंगे, बल्कि ये सब सोचकर वो इसको छोड़ती नहीं है, बल्कि सबसे पहले इस लोकसभा क्षेत्र में महाजनसंपर्क रैली करने वो लोग पहुंच जाते हैं। 2024 के चुनाव के लिए कैंपेन करने चले जाते हैं और इस सीट पर जो समीकरण है वो कैंडिडेट से ज़्यादा पार्टी के फेवर में है, जहां पर बीजेपी पार्टी के रूप में सबसे ज़्यादा मजबूत है।
ना कि यहाँ के भाजपा के जो उम्मीदवार हैं, भाजपा के जो सांसद है संजय जायसवाल, वो ज़्यादा मजबूत है। यहाँ बीजेपी के मजबूती का आलम यह है कि यहाँ सी, ये सीट 2014 में मोदी लहर के पहले से ही भाजपा के फेवर में रही है। इस सीट से पिछले 15 सालों से लगातार बीजेपी जीत रही है। उसके पहले एक बार बीजेपी हारी थी और फिर उसके पहले बीजेपी ही जीतती थी। 2019 के चुनाव में यहाँ बीजेपी अपने विपक्षी उम्मीदवार से सीधे दुगुने मतों से विजयी रही थी। 30 परसेंट वोट महागठबंधन के उम्मीदवार को गया था और लगभग 60 प्रतिशत वोट भाजपा को मिल गया था और वोट के मामले में तीसरे नंबर पर नोटा रहा था। मतलब भाजपा और महागठबंधन के अलावा इस सीट पर दो दूसरी कोई भी पार्टी अस्तित्व में नहीं है। यहाँ पर ओबीसी वोटर्स की संख्या सबसे अधिक है और ये लोग भाजपा को सीधे सपोर्ट करते हैं। सांसद संजय जायसवाल भी खुद ओबीसी समुदाय से आते हैं और यहाँ पर लगभग डेढ़ लाख से ज़्यादा वोटर्स कुशवाहा होंगे, लाख से ज़्यादा वोटर्स कुर्मी समाज के हैं और लाख से ऊपर ब्राह्मणों का भी वोट है जो एकदम सीधे तौर पर बीजेपी को सपोर्ट कर देते हैं और यही कारण है कि भाजपा यहाँ पर एक अच्छा उन भाजपा को अच्छा खासा बढ़त मिल जाता है। इसके साथ साथ इस क्षेत्र में बनिया समुदाय का भी अच्छा खासा वोट है जो साफ साफ एकदम गोलबंद होकर एकमत होकर भाजपा को सपोर्ट करते हैं और इन्हीं सब जातीय समीकरणों के कारण भाजपा यहाँ पर काफ़ी मजबूत है। बावजूद इसके भाजपा इस सीट को हल्के में नहीं लेती है, इस सीट पर ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं दिखती है और अभी जमकर वहाँ पर प्रचार कर रही है। बीजेपी का प्लान एकदम बूथ स्तर पर कार्यकर्ताओं को मजबूत करना है। इसके लिए Samrat Choudhary जिधर भी जा रहे हैं रास्ते में वो जगह जगह पंचायत के प्रतिनिधि जो भाजपा के साथ जुड़े हैं सबसे Samrat Choudhary मिल रहे हैं। रास्ते में छोटे छोटे बैठक रखे जा रहे हैं और एक जगह उस हर एक क्षेत्र में एक बड़ी रैली भी रखी जा रही है जहां पर भारी भीड़ जुट रही है। इस गर्मी में भी लोग एकदम भारी संख्या में Samrat Choudhary को सुनने के लिए पहुंच रहे हैं। अब एक तरफ जहां महागठबंधन अभी सोच ही रहा है कि वो बैठक करे नहीं करे, बैठक हो भी नहीं पा रहा है, दूसरी तरफ बीजेपी एकदम ग्राउंड में उतर चुकी है और अपना चुनाव प्रचार शुरू कर चुकी है। और यही कारण है कि जब चुनाव का रिजल्ट आता है तो विपक्षी पार्टियों के समझ में नहीं आता कि हो क्या गया। बाकी आप लोग इसके बारे में क्या राय रखते हैं, क्यों भाजपा दूसरी पार्टियों से काफ़ी आगे निकल जाती है, कमेंट बॉक्स में आप अपनी प्रतिक्रिया लिख सकते हैं। Janta Junction देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।